एक बार एक बूरी महिला अपने बेटे के साथ बस स्टॉप तक आई। बेटे ने मा को बस में बिठाते हुए कहा याद रखिएगा मनोच चौक। अभी दो मिनच ही हुए थे कि महिला धीमे धीमे बस के आगे तक गई और कंड़क्टर से बोली भाया मनोच चौक वाला स्टॉप आ गया अभी नहीं कंड़क्टर ने जवाब दिया महिला हर पांच मिनित बाद कंड़क्टर से यहीं पूछ थी जुन्जला कर कंड़क्टर बोला अरे माता जी आप अपनी सीट पर बैठ जाएए मनोच चौक आएगा तो मैं आपको बता दूँगा इस तरह दो घंटे निकल गये महिला ने अप फिर बस के आगे जाकर कंड़क्टर से पूछा तो वो बहुत शर्मिन्दा होकर बोला ओ माता जी माफ कीजिए मनोच चौक तो एक घंटे पहले ही निकल गया मगर आप परिशान मत होईए हम अभी वापस चलते हैं बस वापस मुड़ी और एक घंटे का सफर तै करके मनोच चौक बस स्टॉप तक पहुँची कंड़क्टर ने महिला से मुस्कुराते हुए कहा ये लीजिए आग आपका स्टॉप ये सुनते ही बूरी महिला ने अपने पर्स से एक पुड़िया निकाली और उससे कुछ दवाए निकालकर खाली फिर वो कंड़क्टर की ओर मुड़कर बोली आप चलिए मेरे बेटे ने कहा था मनोच और क्रॉस करने पर अपनी दवा जरूर खालू